समाज के अंदर जो उपेक्षित हैं, वंचित हैं, उनको जब तक हम आगे नहीं लाएँगे, ना तो राज्य का विकास हो सकता है, ना देश का विकास हो सकता है। बंच ऑफ थॉट वाले नहीं चाहते हैं कि गरीबों की बात की जाए, शोषितों की बात की जाए, वंचितों की बात की जाए, उपेक्षितों की बात की जाए, पिछड़ा अति पिछड़ा की बात की जाए, उनको अधिकार दिलाने की बात की जाए। उनको बेचैनी है कि अगर 2014 वाले 2024 में कैसे वापस आए, उसके लिए इस तरह की साजिशों में लगे हुए हैं, लेकिन उनकी साजिश पूरी तरह से विफल रहेगी।
बिहार सरकार के मंत्री व राजद के दिग्गज नेता आलोक कुमार मेहता को जान से मारने की धमकी मिली है। इस मामले में सचिवालय थाने में मामला दर्ज कराया गया। हमारे साथ बात करने के लिए इस पर राजद के प्रवक्ता एजाज अहमद है। क्या मामला है और क्यों धमकी मिला?
देखिए, सभी लोगों को पता है कि जब आदमी बेहतर कुछ करता है तो कहीं ना कहीं समाज के अंदर हलचल पैदा होती है, और जो हलचल पैदा करने वाले लोग हैं वो चाहते हैं कि किसी तरह से बदनाम किया जाए, और इस तरह के लोग हर तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं बदनाम करने के लिए। और सरकार के स्तर से जो हमारा काम चल रहा है, उस सरकार के कामों को कहीं ना कहीं दूसरे दिशा में भटकाने के लिए इस तरह का प्रयास चल रहा है। लेकिन मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ कि आलोक कुमार मेहता जी जो भूमि राजस्व मंत्री हैं, जो गन्ना उद्योग मंत्री हैं, इन्होंने अपने विभाग के माध्यम से जो समाज में आमूलचूल परिवर्तन किया है और जिस तरह से उन्होंने विभागीय स्तर पर जो राजस्व विभाग को मजबूती प्रदान की है, ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है। जब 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 कल
लेकिन जो जो बयान उनका आया, जगदेव प्रसाद का जो बयान था उसको उन्होंने दुराया था, उसके बाद से भी बात खड़ा हो गया।
देखिए, उन्होंने उन्होंने शहीद जगदेव प्रसाद जी का जो नारा था, सौ में नब्बे शोषित है, नब्बे भाग हमारा है, दस का शासन नब्बे पर नहीं चलेगा। ये सभी लोगों को पता है कि जो शोषित है, जो वंचित है, जो समाज में उपेक्षित है, जिनको कोई नहीं पूछ रहा है, उनको पूछने के लिए, और जो पिछड़ा है, अति पिछड़ा है, जो अकलियत समाज के लोग हैं, इनको आगे बढ़ाने के लिए सरकार के स्तर से जो प्रयास होना चाहिए, उस प्रयास को हम सरजमीन पर उतारने का काम कर रहे हैं। और जब सरजमीन पर
उनके बयानों के साथ आप लोग हैं, उनके बयानों का समर्थन करता है राजद।
देखिए देखिए बयान का मतलब उन्होंने जब संदर्भ बता दिया स्पष्ट रूप से कि हमने क्या कहा और किस संदर्भ को किस दृष्टिगत कहीं ना कहीं दूसरे दिशा में भटकाने का प्रयास किया गया, उन्होंने समाज के अंदर जो बेचैनी है, समाज के अंदर जो लोगों में कहीं ना कहीं शोषितों वंचितों को अधिकार देने की एक ललक है, उस ललक की व्याख्या उन्होंने की है और उसको दूसरे दिशा में ले जाने वाले लोग इसको कहीं ना कहीं राजनीतिक लाभ के लिए आगे बढ़ाना चाहते हैं। मेरे पार्टी का स्पष्ट दृष्टिकोण है कि जो हमारे पुरखे हैं, चाहे महात्मा गांधी हों, चाहे डॉक्टर अंबेडकर हों, चाहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हों, चाहे जेपी हों, चाहे आ, आपको जननायक कर्पूरी ठाकुर हो, चाहे शहीद जगदेव प्रसाद जी हों, मधु लिमये जी हों, वीपी सिंह हो, इन लोगों ने सपना देखा था कि सामाजिक न्याय की अवधारणा को मजबूती मिलनी चाहिए। जो वंचित है, जो शोषित है, जो उपेक्षित है, उनको अपलिफ्टिंग करने का प्रयास करना चाहिए। और अपलिफ्टिंग में जब तक आप सरकार के स्तर से प्रयास नहीं करेंगे वो सफल नहीं हो सकता। इसीलिए हमारे नेता तेजस्वी जी ने तेजस्वी जी ने
क्या लगता है किन लोगों का साजिश होगा मारने की धमकी, जान से मारने की, गाली गलौज, ये कौन लोग हैं जो ये सब कर रहे हैं?
देखिए, हमारे नेता तेजस्वी जी ने स्पष्ट किया है कि लालू प्रसाद जी का सामाजिक न्याय और राष्ट्रीय जनता दल का जो सभी वर्गों सभी वर्गों, सभी समूहों को लेकर के सभी सभी वर्गों, सभी समूहों को लेकर के चलने की बात की है, वो आर्थिक न्याय आर्थिक न्याय और सामाजिक न्याय दोनों मिलकर के जो बेरोजगार नौजवान हैं उनको रोजगार देने की प्रक्रिया में हम सतत प्रयासरत हैं और उसको हम आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
तेजस्वी यादव तो ए टू जेड का बात करते हैं और आपके मंत्री नब्बे परसेंट का बात करते
और समाज के अंदर जो उपेक्षित हैं, वंचित हैं, उनको जब तक हम आगे नहीं लाएंगे, ना तो राज्य का विकास हो सकता है, ना देश का विकास हो सकता है।
हैं। तेजस्वी यादव बोलते हैं ए टू जेड, लेकिन आपके मंत्री लगातार बोल रहे हैं नब्बे परसेंट दस।
इसलिए देखिए, तेजस्वी तेजस्वी जी तेजस्वी जी जो ए टू जेड की बात करते हैं, उसी ए टू जेड में सभी की बात हो रही है। वो अलग से कोई मामला नहीं है। जो उपेक्षित हैं उनको आगे लाने की बात हो रही है। नब्बे प्रतिशत लोग देखिए, इसमें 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 जिन लोगों का नेम्ड एफ I R किया गया है उन लोगों के बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है।
कौन लोग हैं जो साजिश कर रहे हैं जान मारने की और आपके नेताओं पर हमला करने की?
कोई प्रदीप पांडे है और कोई पप्पू त्रिपाठी है। ये इसके संबंध में सचिवालय थाना में उन्होंने एक एक तहरीर देने का काम किया है, एक तहरीर देने का काम किया है।
किसी राजनीतिक दल का साजिश है, क्या है, क्या लगता है आप लोग?
देखिए, इसकी आवश्यक कार्रवाई की मांग की है और सारे मामले की सरकार के स्तर से जांच की जा रही है। हमको लगता है कि जल्द ही सारे मामले का पटाक्षेप हो जाएगा।
किसी दल पर आप लोगों का संदेह कि कोई करा रहा हो,
इसमें इसमें देखिए, इसमें इसमें सभी लोगों को पता है कि बंच ऑफ थॉट वाले नहीं चाहते हैं कि गरीबों की बात की जाए, शोषितों की बात की जाए, वंचितों की बात की जाए, उपेक्षितों की बात की जाए, पिछड़ा अति पिछड़ा की बात की जाए, उनको अधिकार दिलाने की बात की जाए। इसीलिए इस तरह की राजनीतिक साजिश जो चल रही है और जो सत्ता से बेदखल हुए हैं उनको बेचैनी है कि अगर 2014 वाले 2024 में कैसे वापस आए, उसके लिए इस तरह की साजिशों में लगे हुए हैं। लेकिन उनकी साजिश पूरी तरह से विफल रहेगी। बिहार ने एक संदेश दिया है कि सभी विपक्षी दल एक होकर के, हमको लगता है कि सरकार के स्तर से, प्रशासन के स्तर से बेहतर कार्रवाई होगी और उनको बेहतर सुरक्षा व्यवस्था प्रदान की जाएगी।
क्या कार्रवाई का उम्मीद करते हैं?
चूँकि ये एक एक मंत्री का मामला नहीं है, कहीं ना कहीं जो सोच है उस सोच पर हमला किया गया है। इसलिए इस मामले पर सरकार का पूरा ध्यान है और सरकार इस मामले का पटक्षेप जल्द ही कर देगी।
चलिए, तो हमारे साथ राजद के प्रवक्ता एजाज हमारे साथ इनका कहना है कि मामला दर्ज कराया जा चुका है। दो तीन लोगों का नाम है, पंकज पांडे है और कोई त्रिपाठी जी है। इन लोगों ने धमकी दिया है फोन करके कि जान मार देंगे आलोक मेहता का। उसके बाद से आवेदन दिया गया है, कार्रवाई जल्द से जल्द होगी और उनको सुरक्षा मुहैया कराया जाएगा।